मणिपुर में हालात बद से बदतर होते जा रहे हैं और यहाँ हिंसा जो है वो आ, रुकने का नाम नहीं ले रही है। कई सारे इलाके ऐसे हैं जहाँ पे कि हिंसा अभी भी जारी है। हालांकि रिपोर्ट आ, उस तरीके से नहीं हो रही। इस वक्त हम लोग जिस जगह पे मौजूद है ये बेसिकली इम्फाल वेस्ट का इलाका है और यहाँ से थोड़ी ही दूर पर एक ऐसी जगह है जो कि कुकी का इलाका माना जाता है, उसको कांगपोकपी बॉर्डर बोला जाता है। और ये यहाँ से शुरू होता है एक बफर जोन। बफर जोन हम क्यों कह रहे हैं बफर जोन? बफर जोन इसलिए क्योंकि ये जो मोड़ सामने आप मोड़ देख रहे हैं, ये मोड़ है बफर जोन। इस मोड़ से पहले ये इलाका सारे माइतीज का है और वो अब यहीं तक सीमित हो गए हैं, क्योंकि जिस तरीके से पिछले दो महीने में कुकी और माइती के बीच बवाल चलता रहा, उसने अब इस पूरे इलाके को एक बफर जोन में तब्दील कर दिया है। और कह सकते हैं कि सुनने में भी बड़ा अजीब सा लगता है कि आखिर इम्फाल में बफर जोन कैसे बन गया। इस वक्त कई सारे लोग हमारे साथ हैं, ये मैती समुदाय के हैं जो कि इस बॉर्डर पे रहते हैं और इस मोड़ के दूसरी तरफ का जो हिस्सा है वहाँ पे सारे कुकीज़ हैं। आ, आप बताइए, आप यहाँ पे कब से रह रहे हैं इधर?
सोक्यांग
हाँ, आ, आप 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 हिंदी बोल सकते हैं ना?
बोलिए।
हाँ, आप यहाँ पे इस इलाके में कब से रह रहे हैं?
मैं नाइनटीन सिक्सटी से।
1960 से?
हाँ।
अच्छा, तो अभी जिस जगह हम लोग जा रहे हैं, क्या अब कब से आप लोग ऊपर जाना बंद कर दिया ऊपर की तरफ हिल एरिया?
नहीं नहीं, ये महीना का ये लड़ाई से।
अच्छा।
वो पहला तो ऐसे फ्री जाता है, काम लोग करता है, पत्थर निकालता है, क्या करता काम।
हाँ।
वो अभी तो यही लड़ाई से वो वो लोग कुकी लोग ने अब मणिपुरी जाना बंद किया, इसीलिए हम लोग भी वो जाना डर गया,
तीन तारीख या चार तारीख।
अच्छा, तो अभी आप लोग उधर ऊपर नहीं जा रहे हैं कहीं भी?
नहीं जा रहा जी, वो लोग भी नहीं आ रहा।
और अच्छा, वो भी लोग नहीं आ रहे हैं।
हाँ,
तो ए, एक चीज एक चीज़ बताइए।
ये ये देखो, ये इम्फाल वेस्ट है, इधर ही देखिए सर, ये वो ये ये
अच्छा, ये
ये बोट ये बोट
हाँ।
ये ये आप बोर्ड देख सकते हैं।
जो है ना।
इस वक्त हम लोग एन एच थर्टी सेवन पर मौजूद हैं, इम्फाल वेस्ट। ये आखिरी बोर्ड है इम्फाल वेस्ट का और यहाँ से शुरू हो जाता है दूसरा टेरिटरी कांगपोकपी, जो कि जो कि कुकी बहुल इलाका है। और सामने आप रिज देख सकते हैं, सामने जो पहाड़ियाँ हैं उन सब में कुकी समुदाय के लोग रहते हैं और लगातार ये इस तरीके से मूवमेंट करते रहे हैं। ये मोड़ है, मोड़ के उस तरफ का हिस्सा जो है इलाका वो कुकी समुदाय का है, लेकिन पिछले एक डेढ़ महीने से हालात ऐसे बने हुए हैं कि यहाँ से मूवमेंट ना के बराबर है। ये रोड जो जिस रोड पे इस वक्त हम लोग मौजूद हैं, ये रोड एक तरीके से इस वक्त यानी कि जो हालात जब से ख़राब होने शुरू हुए हैं, ये एक लाइफलाइन है। लाइफलाइन हम लोग इसको क्यों कह रहे हैं? क्योंकि ये ही इकलौता रास्ता है, क्योंकि इम्फाल में जो बाहर से जितना भी सामान आता है, चाहे वो पेट्रोलियम प्रोडक्ट हो, चाहे वो सब्जियां हो, ऑयल टैंकर्स हो, वो इसी रूट से होते हुए आते हैं। और ये रूट जो है ये आसाम सिलचर वाला रूट है एन एच थर्टी सेवन, और यहाँ से शुरू हो जाता है जो कांगपोकपी जो विलेज जो एरिया है, डिस्ट्रिक्ट है, वो यहाँ से शुरू हो जाता है। और इसके बाद का सारा इलाका जो है वो कुकी का है। और इस वक्त हम लोग मौजूद हैं उस बफर जोन में। इस बफर जोन का मतलब ये है कि यहाँ से अब आगे की तरफ मैती समुदाय के लोग जा नहीं रहे हैं और ऊपर से कुकी समुदाय के लोग नीचे आ नहीं रहे हैं। ये सबसे बड़ी समस्या हो चुकी है। हालांकि किसी भी तरीके से इस पूरे इलाके में हालात और ख़ास तौर पे कि यहाँ पे लोगों को ज़्यादा दिक्कतें ना हो, उसको देखते हुए सारे ऐसे जो व्यवस्थाएं हैं वो व्यवस्थाएं की जा रही हैं। और यही वजह है कि ये एक लाइफलाइन है, ये रोड एक लाइफलाइन है। इसी के ज़रिए सारा सामान आता है आसाम सिलचर की तरफ से। और इस तरफ आप देख सकते हैं कि यहाँ पे पीछे जो रोड दिख रहा है वो आप उसमें आप देख सकते हैं Imphal West district, welcome to Imphal West district. इस बोर्ड के उस तरफ इम्फाल वेस्ट डिस्ट्रिक्ट है जहाँ पे कि मैती समुदाय के लोग बहुतायत में रहते हैं। और इस बोर्ड के इस तरफ वाला इलाका जो है वो कुकी समुदाय का है। और यहाँ पे इस वक्त जहाँ हम लोग खड़े हैं इसको बफर जोन कहा गया है, यानी कि ये बफर जोन है। अब इसके आगे, इस बोर्ड के आगे ना तो कुकी समुदाय के लोग जा रहे हैं पिछले दो महीने से, और ना ही वहाँ से जो मैती समुदाय है उनके लोग यहाँ पे ऊपर आ रहे हैं। ये सबसे कह सकते हैं कि चौंकाने वाला मसला है, क्योंकि इकलौता जो एन एच थर्टी सेवन है ये इस वक्त इम्फाल की कह सकते हैं कि लाइफलाइन है, क्योंकि जितने भी सामान, क्योंकि इम्फाल में बहुत कुछ होता नहीं है, तो ऐसे में अलग-अलग राज्यों से, जैसे कि असम से काफ़ी सारा सामान आता है, तो वो इसी रूट से होके आ रहा है, क्योंकि बाकी जो तीन रूट है वो रूट अपने आप जो है वो बाधित हो चुके हैं, दो रूट, और यही इकलौता रूट बचा है। तो इस वक्त हम लोग उस जगह पे मौजूद हैं, ये बफर जोन है, बफर जोन गए हैं, बफर जोन बना दिए गए हैं। अब यहाँ से आगे, इस बोर्ड से आगे जो है आगे की तरफ वाला इलाका, वो शख्स जो है माइती समुदाय के हैं, तो वो यहाँ से आ, आगे नहीं आ सकते। और वहाँ जो लोग उधर खड़े हैं, जो उसमें जो आप देख सकते हैं कि बाढ़ के उधर जो दो लोग खड़े हैं वो अमूमन कुकी समुदाय के हैं, तो वो इसके इधर नहीं आ सकते। तो ये एक बफर जोन बन गया है। पिछले दो महीने में जिस तरीके के हालात हुए हैं उसके बाद ये बफर जोन बन गया है। अब किस तरीके से सेना और सुरक्षा बल इस लाइफलाइन को, यानी कि इस रोड को चालू हालत में रख रहे हैं। सबसे पहले सुबह उठते साथ ही असम राइफल जो कि यहाँ पे तैनात है, असम राइफल सबसे पहले इन पूरे रूट पर एक रोड ओपनिंग पार्टी निकालती है, क्योंकि जो भी सप्लाई यहाँ से जाती है, यानी कि अगर खाली ट्रक्स यहाँ से जा रहे हैं, खाली टैंकर्स यहाँ से जा रहे हैं जो कि ऊपर तक जाते हैं और उसके बाद फिर यहाँ से भरकर आते हैं, तो ये एक बहुत इंपॉर्टेंट रूट है। और News18 India इस वक्त मणिपुर के सबसे कह सकते हैं कि वोलेटाइल या सबसे जो इस वक्त तनावग्रस्त इलाके के उस बफर जोन पर मौजूद है, जिस बफर जोन के सीधे हाथ से मैती नहीं आ सकते और इस बफर जोन के उल्टे हाथ में जो है वो कुकी नहीं आ सकते। तो ये बफर जोन से Ground Zero से News18 India की रिपोर्ट है, क्योंकि इस वक्त यहाँ रूट पूरा का पूरा खाली है, जो कि अमूमन सामान्य तौर पर बड़े गाड़ियाँ यहाँ से दिन रात चलती थी, लेकिन अब उन गाड़ियों का नामो निशान नहीं है।